आज हम सीखेंगे संलग्न आकृतियों का परिमाप। परिमाप यानी Perimeter, यह शब्द पेरी और मेट्रॉन से बना है। पेरी का अर्थ चारों तरफ और मेट्रॉन का अर्थ मापन है। इस तरह से किसी बंद आकृति की परिसीमा यानी बाउंड्री की कुल लंबाई को उसका परिमाप कहते हैं। जैसे इस आकृति को देखिए, इसकी परिसीमा की कुल लंबाई A B, B C, C D, D A के योग से प्राप्त की जा सकती है। यह योग इस आकृति का परिमाप कहलाएगा। चलिए आज वर्ग और आयतों से बनी संलग्न आकृतियों का परिमाप ज्ञात करना सीखें। एक कागज लीजिए, इस पर 5 सेंटीमीटर भुजा वाला एक वर्ग PQRS खींच लीजिए। क्या आप बता सकते हैं इसका परिमाप क्या होगा? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। इसका परिमाप ज्ञात करने के लिए हमें इसके चारों भुजाओं की लंबाइयों का योग करना होगा। लेकिन वर्ग की सभी भुजाएं बराबर होती है, इसलिए वर्ग का परिमाप बराबर चार गुणा भुजा की लंबाई है। यदि आपको किसी वर्ग के भुजा की लंबाई पता हो तो इस सूत्र के प्रयोग से आप उस वर्ग का परिमाप ज्ञात कर सकते हैं। इस तरह से वर्ग PQRS का परिमाप होगा चार गुणा पाँच सेंटीमीटर बराबर बीस सेंटीमीटर। अब आप कागज पर तीन सेंटीमीटर लंबाई और दो सेंटीमीटर चौड़ाई वाला एक आयत JKLM बनाइए। क्या आप बता सकते हैं इस आयत का परिमाप क्या होगा? सोचिए सोचिए। यहाँ भी आयत का परिमाप उसकी सभी भुजाओं की लंबाइयों का योग होगा, लेकिन आयत की सम्मुख भुजाएं यानी अपोजिट साइड्स बराबर होती है। जैसे यहाँ JK बराबर LM और KL बराबर MJ है, इसलिए हम कह सकते हैं कि आयत का परिमाप बराबर दो गुणा JK धन KL। यदि हम भुजा JK को आयत की लंबाई और भुजा KL को आयत की चौड़ाई कहें तो आयत का परिमाप बराबर दो गुणा लंबाई धन चौड़ाई लिखा जा सकता है। यदि आपको किसी आयत की लंबाई और चौड़ाई पता हो तो इस सूत्र के प्रयोग से आप उस आयत का परिमाप ज्ञात कर सकते हैं। जैसे यहाँ आयत JKLM का परिमाप होगा दो गुणा कोष्ठक में दो सेंटीमीटर धन तीन सेंटीमीटर बराबर दो गुणा पाँच सेंटीमीटर बराबर दस सेंटीमीटर।
अब जरा सोचिए, अगर हम वर्ग PQRS और आयत JKLM को कागज से काट कर इस प्रकार संलग्न यानी एडजेसेंट रखते हैं तो बनने वाली नई आकृति PQRKLM का परिमाप क्या होगा? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। सबसे पहले यहाँ बिंदु S और बिंदु J एक दूसरे पर आ रहे हैं, इसलिए हम इनमें से सिर्फ एक नाम रखेंगे। जैसे यहाँ हम इस बिंदु को बिंदु S कहेंगे। यहाँ हमें दोनों आकृतियों को साथ रखकर एक नई आकृति PQRKLM प्राप्त हुई है। इसका परिमाप इसकी परिसीमा की लंबाई होगी, जिसे ज्ञात करने के लिए हमें इसकी सभी भुजाओं की लंबाइयों का योग करना होगा। यहाँ PQ बराबर QR बराबर वर्ग PQRS की भुजा बराबर 5 सेंटीमीटर है। क्या आप बता सकते हैं कि हम भुजा RK की लंबाई कैसे ज्ञात कर सकते हैं? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। RK बराबर RS ऋण SK बराबर 5 सेंटीमीटर ऋण 2 सेंटीमीटर बराबर 3 सेंटीमीटर। KL बराबर 3 सेंटीमीटर है। इसी तरह LM बराबर 2 सेंटीमीटर है। इसी तरह MP बराबर MS धन SP बराबर 3 सेंटीमीटर धन 5 सेंटीमीटर बराबर 8 सेंटीमीटर। इस तरह से आकृति PQRKLM का परिमाप होगा PQ धन QR धन RK धन KL धन LM धन MP बराबर 26 सेंटीमीटर। जरा सोचिए, क्या यहाँ वर्ग के परिमाप और आयत के परिमाप को जोड़कर संपूर्ण आकृति का परिमाप प्राप्त किया जा सकता है? नहीं। यदि हम इनके परिमाप का योग करेंगे तो परिणाम आता है 20 सेंटीमीटर धन 10 सेंटीमीटर बराबर 30 सेंटीमीटर। दोनों स्थितियों में परिमाप भिन्न है, इसलिए संलग्न आकृति का परिमाप इसे बनाने वाली आकृतियों के परिमाप के योग से प्राप्त करना गलत है। इसका कारण अपने अध्यापक से चर्चा करके अवश्य ज्ञात करें। अब आप स्वयं ज्ञात कीजिए कि यदि हम आयत को इस प्रकार, इस प्रकार या इस प्रकार वर्ग के संलग्न रखते तो क्या प्रत्येक स्थिति में हमें समान परिमाप प्राप्त होगा?
आज हमने सीखा संलग्न आकृतियों का परिमाप। अगले वीडियो में देखेंगे इनसे जुड़े कुछ मजेदार उदाहरण।